आंखें खुल गई हमारी कि हमने देखा कि हमसे कुछ ही दूरी पे, यानी कि 200-300 मीटर की दूरी पे उजाले नजर आने लगे।
दो परिवार नेपाली बसे हुए, उनके इतने छोटे छोटे बच्चे भी उस जंगल में।
उस उस जंगल में मैं बीच में रहूं तू बीच में रहे, मैं बीच में रहूं तू बीच में रहे, बस तो।
Hey everyone, welcome back to my new horror story time. मेरे horror storytime तुम्हें इतने पसंद आ रहे हैं, इतने पसंद आ रहे हैं, उन पे ऐसे आ रहे हैं यार व्यूज और सब्सक्राइबर्स भी ऐसे बढ़ रहे हैं। बीस हजार के हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं। अब बोलने की भी जरूरत नहीं, तुम करा दोगे मुझे पता है। तो यार शायद से इसलिए इतने ज्यादा व्यूज आ रहे हैं मेरे हॉरर स्टोरी टाइम पे, क्योंकि सारे के सारे सच है, एक यही रीजन हो सकता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आज बीस हजार के जब हम इतने करीब हैं तो एक हॉरर स्टोरी टाइम लाया जाए, वो भी पापा वाला, क्योंकि पापा से ज्यादा रियल हॉरर स्टोरी टाइम किसका होगा, वो भी पापा के टाइम का, जो हमारी जनरेशन को सबसे ज्यादा पसंद है, है ना। और वो सच भी होते थे और वो टाइम के इंसिडेंट आज के टाइम पे शायद होते भी नहीं है। तो सबसे बेस्ट मुझे ये लगा कि पापा का ही हॉरर स्टोरी टाइम लाया जाए, बचपन का रियल इंसिडेंट एक, जो रामलीला पिछला खत्म हुआ था ना कि पापा आपने कहा था कि रामलीला वाला कंटिन्यू करोगे, तो वही वाला रामलीला वाला हम कंटिन्यू करेंगे, बहुत मस्त होने वाला है।
अच्छा।
तो एंड तक बने रहना, अपनी अपनी सीट पे बैठ जो पॉपकॉर्न पकड़ लो। तो शुरू करते हैं, ठीक है। पापा रामलीला वाला किस्सा शुरू करो, मॉम थोड़ी सी अटेंशन देनी पड़ेगी, ठीक है।
अच्छा, रामलीला का बात ये है, किस्सा है, और ऐसा लग रहा है कि जैसे अब मैं तुम्हारे सामने बोलूँगा तो ऐसा लग रहा है कि ये परसों की बात है।
चलो शुरू कर दो पापा। होता ही है।
हमें खुद को ऐसा लग रहा है कि ये परसों की बात है, हम ऐसे कूदते कूदते हुए भाग रहे हैं। तो ये हमारे कुछ गांव होते थे, आठ दस गांव का कुछ एरिया है जहाँ ये हमारे गांव में होगी, तुम्हारे गांव में होगी। तो ये ढाई किलोमीटर से लेके और पाँच किलोमीटर का एक दायरा था, इतने गांव का रेंज है, वहाँ वहाँ हम रामलीला देखने जाते थे। और होता ये था कि तीन दोस्तों की तो हमारी बिल्कुल जैसे बोलते हैं ना लंगोटिया यार, तो तीन हम लंगोटिया यार ही थे कि भाई कहीं भी रामलीला हो रही है, गाँव के और लेडीज़ें माताएं जाती थी ना, दीदी वगैरह, तो उनके साथ डरने लगता था जाने में।
हाँ। हाँ।
लेकिन अगर वो मना कर रहे हैं किसी कारणवश, नहीं भाई आज हम थके हुए हैं, सोना है, कल भी गए थे, नहीं जाना है, हम तीनों ने तो जाना ही जाना है, फिर चाहे वो डर लगे, चाहे कुछ भी हो, चाहे बीच में जो मर्जी आ जाए।
तो अपने गांव में क्यों नहीं?
अपने हमारा गांव देखो, हमारे गांव में भी होता था, लेकिन हमारे गांव में साल में, दो साल में, तीन साल में एक बार।
अच्छा।
छोटा गांव समझ लो, फिर इतने हमारे पास पात्र भी नहीं होते थे।
अच्छा।
पात्र जानते हो ना, जो राम लीला का, हाँ करेक्टर है ना, तो कोई राम का पाठ खेलेगा, कोई विभीषण का खेलेगा, कोई रावण का खेलेगा, मतलब इतना हमारे पास थे नहीं, तो हमको कई बार दूसरे गांव से लाने पड़ते थे।
कैरेक्टर्स। अच्छा।
ठीक है, होता क्या था उस जमाने में यार, यही होती रामलीला होगी, पांडव लीला होगी, तुम लोगों को इतना क्या वो नहीं होगा। तो कुछ गांव तो ऐसे थे कि खेतों के रास्ते ही जाना पड़ता था।
अच्छा, जो शुरू में आपने बताया वो बेसिकली ये था कि चार पाँच किलोमीटर के दायरे पे चार पाँच गांव हैं, तो जिन गांव में होती रहती थी तो तुम एक दूसरे गांव में जाते रहते थे।
हम्म हम्म जाते रहते थे।
मतलब उस टाइम पे हम लोगों में एक जुनून होता था कि आज वहाँ है, जल्दी खाना खाना है, जाना है।
और रात को ही होता था ये सब?
हम रात को ये लीलाएं जो भी थी रात की होती है, ये कभी दिन में नहीं हुई।
क्यों?
और यहाँ भी देखते होंगे तुम, हम यहाँ आज चंडीगढ़ में हैं तो अभी ये नवरात्रों में अब अब आने वाली है रामलीला, तो यहाँ रात को ही होती है ना।
हाँ, होती तो रात को ही है।
रामलीला हमेशा रात को ही होती है।
अच्छा।
तो कुछ गांव तो ऐसे होते थे कि जैसे खेतों के रास्ते जाना है, और खेत का रास्ता तो ये नहीं है कि भाई जैसे कि हम प्लेन्स में हैं, यहाँ चंडीगढ़ में हैं तो सीधा खेत आ रहा, सीधे हम रामलीला मैदान में पहुंच गए। नो, क्या होता था, खेत हैं, छोटे छोटे पगडंडियाँ हैं, एक खेत से जंप मार के दूसरे खेत में भी जाना है।
स्टेप फार्मिंग होती है पहाड़ों में।
हाँ, स्टेप, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और वहाँ जाना है, मसाल हाथ में ले रखा है, मसाल भी वो मसाल नहीं होते जो कि साले वो लगाए हुए हैं, नो वही होते थे कोई जिसका हम मसाल बनाते हैं, चीड़ का पेड़ वो होता है, उनको लगाते थे पहले हम लोग, चीड़ की वो लकड़ होती, तो उसको लगा के हम जब जाते थे उस मसाल के जाना, एक एक वापस के लिए रखना कि भाई एक आते समय के लिए भी चाहिए।
अच्छा। उस मशाल को लगा के।
अब जब होंगे कोई लेडीज भी गई है, वो गए पाँच दस होंगे, तब तो कोई डर नहीं लगता था, लेकिन जब बीच में सिर्फ हम तीन ही दोस्त हैं तो डर भी लगता था। अब खेतों के रास्ते वाले में तो हम कभी डरे नहीं है, जाते थे आते थे, नज़दीक के गांव थे वाले भी कुछ बंदे हैं, इस गांव वाले भी हैं, उनके थोड़ा सा दूर हमने जाना है या हमसे दूर कोई और भी जा रहा तो रास्ता मिली हुआ।
और रात को कितने बजे जाते थे?
रात को हमने खाना खा के नौ बजे चल पड़ते थे।
पहाड़ों में तो नौ बजे का टाइम बहुत ही ज़्यादा अंधेरा हो जाता है, दिखता भी नहीं।
हाँ नौ बजे, देखो रामलीला ना होना ही दस बजे शुरू है, तो नौ बजे गए, नौ बजे गए तो हम भी साढ़े नौ पौने दस तक पहुंच ही जाते थे। खेतों में से जंप मार मार के, बचपन के दिन थे, यहाँ से जंप मारे वहाँ, वहाँ से फटाफट आधे घंटे में उस गांव में पहुंच गए जो नज़दीक के गांव थे। अब मैं जो तुम्हें किस्सा सुना रहा हूँ वो भी रामलीला के दिनों की ही बात है, और ये सबसे दूर का गाँव था और साला था भी जंगल के रास्ते वाला।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, पहले खेतों वाले थे।
हाँ पहले तो खेतों वाले थे, नजदीकी गांव में था, वहां था, वहां था, वहां था। अब ये था चोपता गांव था एक
अच्छा, वो तो काफ़ी दूर है।
वो झाड़ियों से जाना था वहाँ, वो
चोपता। अब वहां जाना हमें जंगल के रास्ते, जहां तुमने देखा होगा कभी हमारा खेत भी तुझे दिखाया था, वहां से हम गाय चराने के लिए ले जाते थे उस
अच्छा।
डांग
रास्ते, तो वो कम से कम वो डेढ़ किलोमीटर का जंगल है। तो ये किस्सा तुम्हें बता रहा हूँ और लग मुझे ऐसा रहा है कि जैसे कि मैं आंखों के सामने वो किस्सा देख भी रहा हूँ कि जैसे कि परसों की बात है ये। तो इसीलिए मैं तुम्हारी कहानियाँ नहीं बताता हूँ क्योंकि मुझे भी रोना आ जाता है कि बचपन की घटनाएं हैं तो बहुत ज़्यादा वो हो जाता है हाँ तो उस दिन हुआ क्या है कि गए, अपना मसाल रखा, चल पड़े भाई ठीक है, जहाँ तक खेत थे खेत थे।
इमोशनल।
उसके बाद डेढ़ किलोमीटर का सफ़र जो है जंगल का था। तो जैसे ही हम जंगल के रास्ते गए, तीन तो हैं, एक लड़का थोड़ा हम में निडर था, दो तो हम ऐसे ही थे, मैं बीच में रहूं तू बीच में रहे, मैं बीच में रहूं तू बीच में रहे, बस तो <clears throat> ऐसे थे।
हम्म।
तो चलो हुआ जैसे तैसे हुआ, आधा जंगल कट गया, डर लग रही है। डर लगने के बाद डर भी लग रहा, ऊपर देख रहे, नीचे देख रहे, पीछे देख रहे, कोई नहीं होते आठ दस तो तब कुछ और बात होती है, और जो हम तीन थे तो तीन में क्या करेंगे।
डर लगता है।
अब आंखें खुल गई हमारी कि हमने देखा कि हमसे कुछ ही दूरी पे, यानी कि 200-300 मीटर की दूरी पे उजाले नजर आने लगे, जैसे टॉर्च के लाइटें होती ना, वो नजर आने लगी। हमने बोला भाई देखो, हमने बोला जल्दी जल्दी चलो यार, वो भी किसी गांव के वहीं रामलीला देखने जा रहे हैं। अब मैंने बोला चलो भाई जल्दी जल्दी करो, उन, उन, कम से कम हमारे को उनके बीच में सहारा मिल जाएगा, उनके बीच में चलो।
सहारा मिल जाएगा।
यार जैसे ही हम उनके नज़दीक पहुंचे वो और दूर नजर आए, वो लाइटें और दूर नजर आए।
वो लाइट जो थी,
ऐसे आवाज़ें भी आती हैं उनकी, गुड़ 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 जैसे बातें कर रहे हैं वो, आवाज़ भी आती है।
वो हाँ वही बोल रहा हूँ कि जैसे वो गए, मैंने कहा चलो नज़दीक ही आगे चलो, वो भी बोलते हैं चल चल चले गए आगे गए। फिर यही लग रहा है ये 200 कदम दूर है हमसे, ये क्या हो गया? कभी करते करते लाइटें भी जल रही है, सब कुछ चल रहा है, दिख भी रहे हैं जाते हुए, गुण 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 भी हो रहा है जैसे मम्मी कह रही है, आवाजें भी आने लगी, क्योंकि नज़दीक पहुंच गए हम, लेकिन उन पे मतलब उनके बीच में सम्मिलित होना असंभव हो गया, क्योंकि 3 बार ऐसा राउंड हो गया कि भाई उनकी भाई चलो भाई पकड़ लो चले, वो फिर हमसे 200-300 गज दूर 50 मीटर दूरी पे, वो जो हमारे साथ चालाक था ना, वो लड़का मतलब निडर था, उसने कुछ नहीं बताया उस टाइम हमको।
मतलब आवाज़ें वो कुछ बात कर रहे हैं।
कहते यार इन्होंने मेरे ख्याल से बल दूसरे जगह का देखना होगा रामलीला वगैरह, हमें तो उस जाना है तो हमारा रास्ता ये है, और वो हमें उल्टे रास्ते ले गया क्योंकि रास्ता वही था।
हाँ।
पर हमने बोला चलो अब ये बोल रहे हैं तो अब इधर से चलेगी। काफ़ी दूर जाने के बाद जब उस गांव की बाउंड्री के नज़दीक हम पहुंच गए, देखने लगे उधर से भी लोग आ रहे हैं, उधर से भी लोग आ रहे हैं, तो वो हो रहे हैं, तो मिल भी गए, तो बीच में हम भी हो गए, तो मतलब तब बोला हमने बोला यार वो क्यों नहीं फिर हम पकड़ पाए उनको, उस लड़के को बोल रहे हैं हम कि उनको क्यों नहीं पकड़ पाए, ये देखो अब कितने लोग इकट्ठे हो गए। भाई कहते मैंने अपने पिताजी से सुना हुआ था, जब तीसरी बार हम उनके क्लोज पहुंचे और वो फिर हमसे इतनी दूरी पे हो और गुणमुड़ गुणमुड़ भी आवाज़ आ रही है, तो मैं समझ गया कि ये आत्माएं हैं, भूत प्रेत की आत्माएं चल रही हैं।
भूत प्रेत।
रात का समय है यार, चल रही है वो 10 बजे, साढ़े नौ दस बजे चल रही है, वो जंगल का रास्ता है भाई। अब कहता हमने तुम्हें वहाँ इसलिए नहीं बताया कि तुम लोगों ने तो डर जाना था, तुम दोनों तो बहुत डरपोक हो। मैंने कहा बाबा बात तो सही है, लेकिन अब तो हाँ वो लग जाता, फिर घर वाले भी बोलते लग भी जाता है वो।
वही लग जाता।
मैंने कहा भैया अब मैं तो वापस नहीं जाने वाला, मैं तो अब वापस रात को नहीं निकलूंगा, और हमारे गांव के इर्द गिर्द के गांव के भी कोई नहीं है। मैंने कहा मैं तो नहीं जाऊंगा। रामलीला बारह साढ़े बारह बजे खत्म हुई। साढ़े बारह बजे खत्म होने के बाद हम उसी पंडाल में जो रामलीला का पर्दे लगे होते हैं ना, और वहीं अब देखो दूसरे गांव वालों ने भी क्यों पूछना तुम कहाँ के हैं, तुम कहाँ के हैं, वहाँ रंग बिरंगे बहुरंगी लोग हैं, कोई किसी गाँव के कोई किसी गाँव के। उस गाँव वालों ने भी क्यों पूछना कहाँ के जाए, ठीक है, कोई नहीं पूछता किसी को, ड्रामा रामलीला इत्यादि में कोई नहीं पूछता।
कोई नहीं।
तो बस सिर्फ वहाँ पे मैंने बोला भाई अब मैं तो जाने वाला नहीं हूँ, तो वो दूसरे ने भी यही बोला कि बात है भाई रात नहीं जाना, यहीं सोते हैं। और जबकि ये लीलाएं जो होती है सर्दी के मौसम में होते हैं, हमारे यहाँ ठंड भी है, लेकिन जान बड़ी प्यारी है, इस करके हमने कहा ठंड में रहना उचित है, लेकिन रात नहीं जाएंगे।
हम्म।
सवेरे 5 बजे, जब 5 बजे तो घर के लिए हम रास्ता लगे और 7 बजे के करीब हम घर पहुंच गए। 2 घंटे तो कम से कम लगते ही थे जाने में उस गाँव को।
चोपता तो बहुत दूर है।
हाँ बहुत दूर है, तो उस गांव में मतलब जो है कि 2 घंटे तो लगते लगते थे। और जब गांव में घर आए, घर वाले पूछ रहे भाई तुम इतने रात क्यों नहीं आए, ये हो गया वो हो गया। फिर हाँ उस लड़के ने ही बोला, कहता ऐसा ऐसी घटना हो गई थी। तो कहते तुम्हें किसने बोला था कि 3 आदमी जाओ तुम वहाँ, उस जंगल से तो कम से कम ग्रुप बना के जाते हैं, जैसे कुछ जनानियाँ भी हैं, कुछ वो भी हैं। तो हमने बोला हमें इसका पता नहीं था कि भाई ऐसा हो जाएगा। अगले दिन सात बजे पाँच बजे वहाँ से चले, सात बजे घर पहुँचे। फिर माँ बाप ने बोला उस दिन से कान पकड़े कि उस जंगल के रास्ते रात को रामलीला में अगर होंगे हमारे साथ बुजुर्ग तब हम जाएंगे, नहीं तो हम नहीं जाने वाले। इर्द इर्द उर्द गांव में गए, लेकिन उस साइड में तो हमने बिल्कुल ही प्रण कर लिया भाई उतनी दूर तो हम जाएंगे नहीं, क्योंकि वो रास्ता ही वही था, जंगल के ही होते जाना, कोई और रास्ता था ही नहीं।
अब वो जो जो तुम्हें लाइट दिख रही थी जंगल में चलती हुई, जिनको आप फॉलो कर रहे थे, वो आज से पहले किसी और को दिखी थी? कुछ हुआ था?
हाँ, तभी तो उस लड़के ने बोला कि हमको कि भाई हमको वहाँ पे सुनाया नहीं कि डर गए, और वो खुद भी डर गया, लेकिन वो हमसे दो एक साल बड़ा था। तो उसने बोला कि हमारा रास्ता नहीं है, ये उस गांव वाले हैं, इधर से चलो। क्यों बोला? उसने अपने पिताजी से सुनी हुई थी ये बात।
जिस जंगल की आप बात कर रहे हो ना, कि जब हम गांव गए थे तो वो बिल्लू और मैं गए वहाँ से, हमने फोटो भेजी उस की कि भाई वहाँ पे देखो।
हाँ। हम्म। हाँ, तुमने फोटो भी भेजी थी। भेज हाँ,
तो फिर वो बरसिल बुआ बोल रही कि कहते हैं यहाँ पे हम दिन में अकेले ना घास लेने आते थे, ना गाय गाय चराने आते थे इतने।
दिन में भी नहीं आते थे वो जनानियाँ, लेडीज हैं, भैंस रखी हैं, गाय रखी हैं
अब पता आज क्या है वहाँ पे दो परिवार नेपाली बसे हुए, उनके इतने छोटे छोटे बच्चे भी उस जंगल में।
उस उस जंगल में।
और जिस जंगल की जिस मतलब जो वहाँ वो पानी पूनी सा आता था, जिस जहाँ इतने डरते थे, वहाँ उनकी एक झुग्गी सी बना रखी, वहाँ पे छोटे बच्चे भी वो भी वो बर्तन रखे हुए, वो खाना बना रहे हैं वो। तो कहते हैं हम कुछ नहीं करते, वो हमारे को बोल रहे हैं हम क्या करते हैं यहाँ पे, पहले खाना बनाया बस एक कटोरी में बस साइड में रख देते हैं, वही रक्षक है हमारे यहाँ के जितने भी भूत प्रेत है।
एक हाँ बस
अब हमारा तो यहीं डेरा हो गया है, हम यहाँ रहते।
डेरा, क्योंकि सड़क बन रही है थी, सड़क बनाने वाले हैं वो लोग जो जो
वो हमें छोड़ने आई ना वहाँ पर तक।
तो जो वो खाना रखते थे वो सुबह खाया हुआ मिलता था?
हाँ हाँ खा लेते उन्हें, कोई पता नहीं कौन खाता है, खा लेते कुछ नहीं पूछता।
यार उसके नाम की रखी हुई है ये बेटा, ये किस्से रियल हैं, ये
नहीं, रियल तो है।
अब अब चाहे उनको जंगल में लोमड़ी लामड़ी कुछ खा लेते उन्हें जंगली जानवर।
रियल है, ये कोई ऐसी नहीं है कि तुम्हें ऐसे कहानियां सुना दी है, ये रियल हैं। ऐसे तो पता नहीं कितने किस्से हैं।
देख लो कितने किस्से हैं, मतलब यार जो ऑब्वियसली जो गांव के लोग हैं, अब उनके पास कितने किस्से होंगे अपने टाइम के, जबकि ऐसी टेक्नोलॉजी थी नहीं उस टाइम पे, अंधेरा ही रहता था चारों तरफ। तो अगर तुम सबको वो सब किस्से जानने हैं तो इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, और बाकी फिर वो किस्से लाना मेरी जिम्मेवारी है, ठीक है? तुम तक मैं पहुंचा दूंगा, पहुंचा दोगे ना पा?
हाँ हाँ पहुंचा देंगे अगर तुम्हारे इन सुनने वालों को अच्छे लगते हैं।
तो देख लो, अगर तुम सबको सुनना है तो अभी तुम सबके हाथ पर है। तो इस व्लॉग को, इस स्टोरी टाइम को यहीं पर दी एंड करते हैं। एंड आई होप तुम सबको मजा आया होगा। मजा आया तो comment, like, share and subscribe जरूर करना। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।